नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों घर पर अगर आप सुख शांति चाहती हैं और चाहती हैं कि आपके घर में गुड लक आए तो विंड चाइम लगाना चाहिए। और विंड चाइम लगाने से आपको कुछ ऐसी बातें होती हैं जिस पे आपको विशेष ध्यान देना चाहिए। ऐसा नहीं कि मार्केट से विंड चाइम खरीद कर आप ले आए और घर में कहीं भी टांग दिए। इसके जगह पे सुख शांति की जगह पे आपको घर में अशांतियाँ आने लगेंगी, नकारात्मक शक्तियाँ आने लगेंगी। विंड चाइम लगाना आपके लिए अशुभ हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, विंड चाइम लगाने का भी कोई सही डायरेक्शन होता है और कोई सही धातु का ही विंड चाइम लगाना चाहिए। इसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी देंगे। अगर आप विंड चाइम को घर में लगाते हैं तो हवा के झोंकों के साथ हिलता है और उससे मधुर ध्वनि आती है और मधुर ध्वनि से मन खुश हो जाता है। विंड चाइम को Feng Shui में बहुत ही शुभ बताया गया है। दोस्तों एक तरफ जहां विंड चाइम की ध्वनि खुशी महसूस होती है, वहीं विंड चाइम को घर पर अगर सही दिशा में नहीं लगाया गया तो वो अशुभ संदेश देता है। इसका मतलब है कि अगर आपके घर में कुछ अशुभ हो रहा है विंड चाइम लाने के बाद, तो आपको समझ जाना चाहिए कि मैंने इसे सही दिशा में नहीं लगाया है। तो दोस्तों विंड चाइम लगाते समय कुछ बातों का ध्यान रखा जाए तो घर की खूबसूरती, मन की शांति के साथ साथ घर की खुशियाँ भी बढ़ाता है विंड चाइम। वैसे तो बाजार में आपको विंड चाइम कई तरह और धातुओं के मिल जाएंगे, मगर आप यदि किसी धातु का बना विंड चाइम घर ला रही हैं तो उसे कहीं भी न लगाएं, बल्कि धातु के बने विंड चाइम हमेशा घर की वेस्ट या नॉर्थ डायरेक्शन में ही लगाना चाहिए। अगर आप लकड़ी से बना विंड चाइम यूज़ कर रही हैं तो आपको यह ईस्ट और या साउथ डायरेक्शन में ही लगाना चाहिए। अगर आप किसी भी दिशा में बिना सोचे समझे विंड चाइम लगाएंगी तो घर में शांति की जगह अशांति ही फैलेगी। अगर आप अपने बेडरूम में ही विंड चाइम लगाना चाहती हैं तो आप ऐसा करने से पहले इस बात का ध्यान रखें कि विंड चाइम नौ रॉड वाला होना चाहिए। बाज़ार में आपको दो रॉड से लेकर दस रॉड तक के विंड चाइम मिल जाएंगे, मगर आप अपने बेडरूम में विंड चाइम लगा रही हैं तो उसे खिड़की पर ही टांगे और नौ रॉड वाला ही विंड चाइम ले। ऐसा अगर आप करती हैं तो आपके और आपके पति के मध्य प्रेम संबंध मधुर होंगे। और अगर आप चाहती हैं कि आपकी या घर में मौजूद किसी भी महिला की सेहत अच्छी बनी रहे तो भूल से भी किचन और पूजा घर में विंड चाइम ना टांगें। ऐसा करने से घर में मौजूद महिला की सेहत पर बुरा असर पड़ता है। आपको विंड चाइम वहाँ लगाना चाहिए जहाँ से वायु का प्रवेश हमेशा ही घर से होता है। आप घर के मुख्य द्वार पर भी विंड चाइम लगा सकती हैं।
अगर आपका घर बड़ा है और घर का दरवाज़ा बड़ा है तो आपको कभी छोटा विंड चाइम वहाँ नहीं टांगना चाहिए। घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा को कैसे भगाना है, इसका राज भी विंड चाइम में छुपा है। अगर आप अपने घर के आकार के हिसाब से विंड चाइम का चुनाव करेंगी तो यह आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा लाएगा। अगर आप विंड चाइम खरीदने जा रही हैं तो आपको बहुत सारी बातों का ध्यान रखना है। आपको केवल उसकी खूबसूरती पर ही नहीं जाना, बल्कि आपको उसके रंग, धातु और उसमें मौजूद रॉड्स पर भी ध्यान देना है। इससे विंड चाइम लगाने से आपके घर में शुभ समाचार आएगा। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप विंड चाइम खरीदना चाहते हैं, घर में टांगना चाहते हैं, तो मेरी इन बातों का आप अवश्य ध्यान रखें। तो वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। थैंक्स।